नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishantज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आपका स्वागत करता हूं। आज मैं जो है आप लोगों के सामने उत्तर प्रदेश स्पेशल की जो मेरी श्रृंखला चल रही थी बीस क्वेश्चनों की, उस श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए एक नेक्स्ट वीडियो आपके सामने जाएगा। आपसे निवेदन है, अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा। मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूं। अगर आप उत्तर प्रदेश से संबंधित किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश स्पेशल का कितना महत्वपूर्ण रोल रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन लगेगा और मैं जो है क्वेश्चन का आंसर बोलूँगा और नीचे जो है क्वेश्चन का राइट आंसर जो रहेगा वो लिख के आएगा, ठीक है। तो हमारे हाथ में एक मोबाइल है, मोबाइल के माध्यम से मैं यहाँ पे क्वेश्चन लगाऊंगा, उसके बाद आपको करना है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। एक बार पुनः आपसे आग्रह करता हूं, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मुझे मोटिवेट करने के लिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, महावीर स्वामी वन्यजीव विहार कहाँ स्थित है? महावीर स्वामी वन्यजीव विहार कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन नंबर ए है हस्तिनापुर में, बी है ललितपुर में, सी है उन्नाव में, डी है बांदा में। जो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है महावीर स्वामी वन्यजीव विहार कहाँ पर स्थित है? जो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स वो है ललितपुर। ललितपुर में महावीर स्वामी वन्यजीव विहार स्थित है। और यह जो है अगर आपसे पूछा जाए प्रदेश का सबसे छोटा वन्यजीव विहार कौन सा है, तो प्रदेश का सबसे छोटा वन्यजीव विहार है महावीर स्वामी वन्यजीव विहार, जो कि स्थित है ललितपुर में। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री कौन बने? ऑप्शन नंबर ए है आदित्यनाथ योगी, बी है अखिलेश यादव, सी है कल्याण सिंह, डी है मुलायम सिंह यादव। जो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है वो है अखिलेश यादव, ठीक है। अखिलेश यादव की मैं बात करूं, अखिलेश यादव जो है 2012 में समाजवादी पार्टी के मुखिया के रूप में उभरते हैं और समाजवादी पार्टी से मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेते हैं। 2012 से लेकर के 2017 तक इनका कार्यकाल होता है। इनके कार्यकाल में महत्वपूर्ण बातें हैं। आप जो है अगर अ, 2012 से अगर आप जो है अध्ययन कर रहे होंगे तो अखिलेश यादव जी के बारे में जानते होंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। वर्तमान में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो 2017 से लेकर के वर्तमान में आदित्यनाथ योगी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश में हीरा कहाँ पर पाया जाता है? तो प्रदेश में हीरा किन किन स्थानों पर पाया जाता है उसके बारे में क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर ए है बांदा व सहारनपुर में, बी है बांदा व मिर्जापुर में, सी है बांदा व ललितपुर में, डी है बांदा व सोनभद्र में। जो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है बांदा व मिर्जापुर में। प्रदेश में दो स्थानों पर केवल हीरा पाया जाता है, वो है एक बांदा और एक है मिर्जापुर, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा वाला माह कौन सा है? यदि आप उत्तर प्रदेश से संबंध रखते हैं तो आपको ये पता जरूर पता होगा कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा किस महीने में होती है, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा दोस्तों जुलाई के महीने में होती है, ठीक है। जुलाई के महीने में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, उस महीने में गर्मी भी थोड़ा बहुत होती है।
अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्रांतिकारी रामप्रसाद बिस्मिल का जन्म कहाँ हुआ था? क्रांतिकारी रामप्रसाद बिस्मिल का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन नंबर ए है गोरखपुर में, बी है शाहजहांपुर में, सी है सहारनपुर में, डी है शामली में। जो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स वो है शाहजहांपुर में। क्रांतिकारी रामप्रसाद बिस्मिल के बारे में मैं बात करूँ तो क्रांतिकारी रामप्रसाद बिस्मिल का जन्म जो है अट्ठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में शाहजहांपुर में हुआ था। अगर इनकी फांसी की बात करूं तो इन्हें फांसी जो है 1927 ईस्वी में गोरखपुर के जेल में दी गई थी। इनके बारे में महत्वपूर्ण बात यह है कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, यह किसकी रचना है? यह जो है राम प्रसाद बिस्मिल जी की रचना है। ध्यान रखिएगा, इसे यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि राम प्रसाद बिस्मिल को कब किसकी वजह से फांसी दी गई थी, तो वह जो है काकोरी षड्यंत्र केस के काकोरी षड्यंत्र केस के रूप में इन्हें फांसी दी गई थी। जो काकोरी षड्यंत्र, काकोरी ट्रेन लूटने का जो कारनामा हुआ था 1925 ईस्वी में काकोरी स्टेशन पर हुआ था, उसी मसले में इन्हें 1927 में गोरखपुर के जेल में फांसी दी गई थी। उम्मीद है कि रामप्रसाद बिस्मिल के बारे में महत्वपूर्ण फैक्ट आपको पता चल गए होंगे। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध नगर का गौतम बुद्ध नगर जिले का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो आपसे अगर बात करूं तो जिले के मुख्यालय के बारे में कुछ जिले ऐसे हैं जिनके मुख्यालय अलग हैं। जैसे अंबेडकर नगर का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? तो अंबेडकर नगर का मुख्यालय अकबरपुर है। कानपुर देहात का मुख्यालय कहाँ है? कानपुर देहात का मुख्यालय है अकबरपुर माती। इसी तरीके के कुछ जिलों के मुख्यालय जो है अलग हैं, वहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो गौतम बुद्ध नगर का मुख्यालय कहाँ पर है? तो गौतम बुद्ध नगर का मुख्यालय जो है नोएडा में है। कहाँ पर है? नोएडा में है। उम्मीद है कि आपको पता होगा। अगर आपने ऐसे वीडियो नहीं देखा है तो चैनल के प्ले प्लेलिस्ट में जा कर के Uttar Pradesh special by Nitin sir के नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर जा कर के डिटेल में अध्ययन कर सकते हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश के सबसे उत्तरी जिला की मैं बात करूँ तो ऑप्शन नंबर ए है बलिया, बी है ललितपुर, सी है सहारनपुर, डी है शामली। जो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है सहारनपुर। सहारनपुर जो है उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला है। अगर बात करें उत्तर प्रदेश के सबसे दक्षिणी जिला का, तो उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला, उत्तर प्रदेश के मैप का आप अध्ययन जरूर करिएगा अगर आप उत्तर प्रदेश स्पेशल को पढ़ रहे हैं। तो उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला की बात की जाए तो सोनभद्र है। सबसे पूर्वी जिला की बात की जाए, सबसे पूर्वी जिला की बात की जाए तो बलिया है। सबसे पश्चिमी जिला की बात की जाए तो शामली है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा प्रदेश की 10 नई आदिवासी जातियों को अनुसूचित जनजाति का दर्जा कब दिया गया था? ऑप्शन नंबर ए है 2001 में, बी है 2003 में, सी है 2004 में, डी है उन्नीस सौ पंचानवे में। जो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स वो है 2003 में। भारत सरकार द्वारा प्रदेश की 10 नई आदिवासी जातियों को अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया गया था। अगर 2003 से पहले की बात की जाए तो उत्तर प्रदेश में केवल दो ही जनजातियां थी, वो थी थारू और भोक्सा। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक जनजाति जनजाति किसकी है तो वो है थारू की। थारुओं की जनजाति, थारू जो जनजाति है उसकी संख्या जो है उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर आप जनजाति का सेपरेट वीडियो देखना चाहते हैं, अलग से वीडियो देखना चाहते हैं, तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, उत्तर प्रदेश की जनजाति के नाम से एक वीडियो पड़ा हुआ है, वहाँ से आप इसे देख सकते हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आप जा करके पहले डिटेल में अध्ययन करेंगे, उसके बाद क्वेश्चन आंसर बनाएंगे, उसके बाद आत्मविश्वास आपके अंदर पैदा होगा, वही आत्मविश्वास आपको परीक्षा क्रैक कराएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। देवी नृत्य कहाँ से संबंधित है दोस्तों? नृत्य के बारे में भी सेपरेट वीडियो में डाल चुका हूँ, आप वहाँ से देख लीजिएगा, या किसी अगले दिन मैं इसके बारे में वीडियो बना दूंगा। तो देवी नृत्य दोस्तों कहाँ से संबंधित है? तो बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंधित है। कहाँ से संबंधित है? बुंदेलखंड से। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में लखनऊ का नेतृत्व किसने किया था? दोस्तों अगर बात की जाए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की, तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की लखनऊ के नेतृत्व जो है बेगम हजरत महल ने किया था। ऑप्शन नंबर डी इसका सही है। मैं थोड़ा सा बात बता दे रहा हूँ। वाजिद अली शाह, वाजिद अली शाह जो जब वाजिद अली शाह की मृत्यु हो जाती है लखनऊ के नवाब की, तो उनकी पत्नी थी बेगम हजरत महल, और बेगम हजरत महल के एक पुत्र थे जिनका नाम था बिरजिस कादिर। बिरजिस कादिर नाम था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जब ऐलान होता है तो उससे पहले जो है लखनऊ को भी, अवध को भी, अवध को भी अंग्रेजी प्रशासन के द्वारा हथिया लिया गया था। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के नीचे राज्य हड़प नीति लॉर्ड डलहौजी के द्वारा अवध को भी अपने अंडर में ले लिया गया, ले लिया गया था, जिससे जो है अवध के जो भी राजा थे, जो भी मतलब कि बेगम हजरत महल थी, वो जो है उससे आहत थी। जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है, अपने एक अल्पवयस्क पुत्र बिरजिस कादिर को, बिरजिस कादिर को अवध का नवाब बना करके खुद अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में लड़ाई के युद्ध में शामिल हो जाती हैं। ठीक है, तो उम्मीद है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के लखनऊ से संबंधित जितने फैक्ट थे मैंने आपको बता दिया। अगले स्लाइड पर चलते हैं। अगला स्लाइड है आर्यभट्ट नक्षत्रशाला कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों नक्षत्रशाला से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऐसे क्वेश्चन उत्तर प्रदेश से संबंधित जो भी हैं, ऐसे क्वेश्चन जो है उत्तर प्रदेश के विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए है लखनऊ में, बी है शाहजहाँपुर में, सी है प्रयागराज में, डी है रामपुर में। जो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है ऑप्शन नंबर डी सही है, रामपुर में। ठीक है, आर्यभट्ट नक्षत्रशाला कहाँ पर स्थित है? तो रामपुर में स्थित है। अगर आपसे पूछा जाए कि रामपुर के बारे में मैं एक फैक्ट आपको बता दे रहा हूं कि रामपुर जो है सबसे ज़्यादा मुस्लिम आबादी वाला ज़िला है। यहाँ से सांसद कौन है? माननीय आजम खान साहब यहाँ के सांसद हैं। ठीक है, तो माननीय आजम खान साहब रामपुर से सांसद हैं, वर्तमान में समाजवादी पार्टी से, और आर्यभट्ट नक्षत्रशाला रामपुर में स्थित है। और रामपुर के बारे में मैंने एक चीज़ बताया कि रामपुर जो है सर्वाधिक आबादी वाला, सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाला ज़िला है। अगले, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कथक संस्थान कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर ए है गोरखपुर में, बी है शाहजहांपुर में, सी है सहारनपुर में, डी है लखनऊ। जो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स वो है लखनऊ में। राष्ट्रीय कथक संस्थान जो है लखनऊ में स्थित है। अगर इसकी स्थापना की बात की जाए तो इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ अट्ठासी और नवासी के साथ अट्ठासी नवासी के सत्र में हुआ था। अगर बात की जाए पहले यह जो है स्वायत्त संस्थान था, मतलब कि खुद चलता था या किसी से संबंध नहीं रखता था, लेकिन 2010 में 2010 में लखनऊ विश्वविद्यालय से संबंध हो गया। अब जो है कथक जो है कथक जो है बैचलर की डिग्री भी दे रहा है, ठीक है, यूजी की डिग्री भी बैचलर कथक दे रहा है, ठीक है। जैसे आप बीए बीएससी करते हो उसी तरीके से अगर आप राष्ट्रीय कथक संस्थान में कथक सीखते हैं तो आपका वो बैचलर डिग्री माना जाएगा। 2010 के बाद लखनऊ विश्वविद्यालय से संबंध हो गया कथक संस्थान। उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में इसकी स्थापना हुई थी और जब इसकी स्थापना हुई थी तो यह किसी से संबंध नहीं था। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के सरकारी कार्यों के लिए हिंदी का प्रयोग कब से अनिवार्य कर दिया गया? इसका जो राइट आंसर फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ, ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो है, कई क्वेश्चन जो है उत्तर प्रदेश स्पेशल के 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन की सीरीज जो है हमारे चैनल पर चलती है। अगर आप देखना चाहते हैं तो वीडियो को प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आप देख सकते हैं। तो उत्तर प्रदेश के सरकारी कार्यों के लिए हिंदी का प्रयोग कब से अनिवार्य किया गया दोस्तों, मैं इसका राइट आंसर बताता हूँ। इसका जो राइट आंसर है उन्नीस सौ सड़सठ से। उन्नीस सौ सड़सठ से दोस्तों, उन्नीस सौ सड़सठ से जो है, उन्नीस सौ सड़सठ से उत्तर प्रदेश के सरकारी कार्यों के लिए हिंदी का प्रयोग अनिवार्य कर दिया गया है, ठीक है। अगर आपसे बात की जाए कि उत्तर प्रदेश की द्वितीय भाषा कौन सी है, द्वितीय राजभाषा, तो उर्दू है। उर्दू को उन्नीस सौ नवासी में उत्तर प्रदेश की द्वितीय राजभाषा का दर्जा दिया गया। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, निम्न में से किस आर्थिक क्षेत्र में कृषि जोतों का औसत आकार सर्वाधिक है? ऑप्शन नंबर ए है पश्चिमी उत्तर प्रदेश, बी है पूर्वांचल, सी है केंद्रीय क्षेत्र, डी है बुंदेलखंड। तो अगर बात की जाए कि आर्थिक क्षेत्र में कृषि जोतों का औसत आकार कहाँ पर सर्वाधिक है दोस्तों, इसका राइट आंसर है बुंदेलखंड क्षेत्र में। बुंदेलखंड क्षेत्र में कृषियों कृषि जोतों का जो औसत आकार है वो सर्वाधिक है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, उत्तर प्रदेश नाम से राज्य का गठन कब हुआ था? तो इससे पहले आपको बता दूँ, उत्तर प्रदेश नाम से पहले हमारे प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत हुआ करता था। क्या हुआ करता था? संयुक्त प्रांत हुआ करता था। इसका जो राइट आंसर है दोस्तों मैं आपको बता दूँ, 24 जनवरी 1950। 24 जनवरी 1950 को संयुक्त प्रांत का नाम बदल करके उत्तर प्रदेश रख दिया जाता है, ठीक है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि वर्तमान का उत्तर प्रदेश कब अस्तित्व में आया, जिस तरीके की आज का उत्तर प्रदेश है वो कब अस्तित्व में आया, तो 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में जब राज्य का पुनर्गठन हुआ था तो वर्तमान का उत्तर प्रदेश अस्तित्व में आया था। ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है और आपको भ्रम की स्थिति में डाल देते हैं। आप ध्यान रखिएगा, वर्तमान के उत्तर प्रदेश कब अस्तित्व में आया तो 1 नवंबर 1956 को आया था, ठीक है। लेकिन उत्तर प्रदेश का नाम कब उत्तर प्रदेश रखा गया तो रखा गया था 24 जनवरी 1950 को। इससे पहले इसका नाम संयुक्त प्रांत हुआ करता था।
आगे है मिर्जापुर प्रसिद्ध है। मिर्जापुर जिला किसके लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन नंबर ए है पाईडंडा नृत्य के लिए, बी है चरकुला नृत्य के लिए, सी है कजरी के लिए, डी है नकटा के लिए। जिसका राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है कजरी के लिए। कजरी जो है बरसात बरसात के महीने में गाया जाता है, गाना है कजरी जो है गाया जाता है, गीत है, और यह जो है मिर्जापुर में सर्वाधिक प्रसिद्ध है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, चित्रकला के मुगल शैली का प्रारंभ किसने किया था? ऑप्शन नंबर ए है जहांगीर ने, बी है अकबर ने, सी है हुमायूं ने, डी है शाहजहां ने। प्रमुख व्यक्तित्व जो उत्तर प्रदेश से संबंधित है उनके बारे में क्वेश्चन आपसे जरूर पूछ लिए जाते हैं। तो उत्तर प्रदेश के प्रमुख व्यक्तित्व जो उत्तर प्रदेश से संबंधित है उन्होंने जो जो काम किया है उसके बारे में आप जरूर पढ़िएगा, ऐसे क्वेश्चन परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो चित्रकला के मुगल शैली का प्रारंभ किसने किया था दोस्तों? तो जहांगीर ने किया था। किसने किया था? जहांगीर ने किया था। मेरे पास इतने ही क्वेश्चन थे, जो भी क्वेश्चन रहे हों 20 क्वेश्चन के करीब मेरे पास क्वेश्चन थे। अगर आपको यह क्वेश्चन पसंद आया हो, क्वेश्चन आंसर की सीरीज आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे वीडियो को देखने के लिए। मैं आपके सपोर्ट का आकांक्षी हूँ, आप जो है इसे शेयर अपने हिसाब से करते रहिएगा, दूसरों तक शेयर करेंगे तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद ऐसा करने के लिए। धन्यवाद आपका। मैं नितिन उपाध्याय तहे दिल से स्वागत करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ आपको इस वीडियो को देखने के लिए। धन्यवाद आपका।